Rosetree दो चार और।
दोस्तों, आपको यह तस्वीर याद होगी। यह ली गई आपकी एनसीईआरटी की कक्षा पांचवी की पुस्तक आसपास के पार्ट छह से। और ये कहाँ की तस्वीर है, जहाँ की हमने वीडियोस भी देखी थी। यह तस्वीर है गड़सीसर झील जैसलमेर की, जो कि राजस्थान में है। तो ये भारत की तस्वीर है गड़सीसर झील की, जो बहुत ही सुंदर सी झील है, जो एक समय पर तकरीबन 650 साल पहले यह झील जो है वो पूरे जैसलमेर में पानी पहुंचाती थी, क्योंकि यह नौ तालाबों से जुड़ी हुई थी। तो काफी पानी इसमें इकट्ठा होता था जो नौ तालाबों को मिलता था। आज इसकी हालत वैसी नहीं है, पर हाँ बहुत ही खूबसूरत झील ये अभी भी है और अपने समय में ये बहुत ही मददगार झील भी होती थी। दोस्तों, भारत में सिर्फ यही झील नहीं है, बहुत सी झील जो है वो भारत में हमें मिलती है और पहले समय में तो झीलों की संख्या आज से बहुत ज्यादा होती थी। एक इंसान है जिन्होंने भारत की जो झील तालाब जो थे उनके बारे में हजारों साल पहले कुछ कहा। हजारों साल पहले कैसा हमारे भारत में तालाब हुआ करते थे उसके बारे में कुछ कहा। चलिए जानते हैं उन्होंने क्या कहा। यहाँ के लोग तालाब बनाने में तो माहिर हैं, अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान ही रह जाएंगे। बहुत बड़े बड़े भारी पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए जाते हैं। इन चबूतरों के बीच में ऊपर से नीचे जाती हुई सीढ़ियों की लंबी कतारें होती हैं। लोगों के उतरने चढ़ने के रास्ते अलग-अलग हैं। यहाँ कभी भीड़ लगने से परेशानी नहीं होती है। हम्म, क्या आप जानते हैं बातें किसने कही हजारों साल पहले? यह कही थी इन्होंने। अब जरा यह है कौन पता करते हैं। कितनी अच्छी बातें कही हैं इन्होंने भारत के बारे में कि कितने सुंदर तालाब जो है भारत में बनाए जाते थे कि यदि इनके देश के लोग देखते तो हैरान रह जाते, इन्हें इतना खूबसूरत लगा हमारे देश के तालाबों के बारे में जानकर। तो चलिए जानते हैं आखिर यह है कौन। इनका नाम है अलबरूनी। अब ये अलबरूनी जो है ये है कौन? हजार से भी ज्यादा साल पहले एक यात्री भारत आए। इनका नाम था अलबरूनी। अलबरूनी जिस देश से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं। अलबरूनी ने बहुत ही बारीकी से चीजों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा, खास तौर से वे जो उन्हें अपने देश से अलग लगे। तो हम जान सकते हैं कि उन्होंने तालाब के बारे में ऐसा क्यों लिखा कि उनके देश के लोग देखते तो हैरान रह जाते, क्योंकि उनके देश में ऐसा नहीं था जो उन्हें यहाँ दिखा, और इसलिए वो तालाबों को देखकर बड़े ही खुश हुए और उसके बारे में उन्होंने लिखा। तो हम सोच सकते हैं कि हमारा भारत जो था यहाँ पर इतने खूबसूरत तालाब हुआ करते थे कि लोगों को वो बहुत आश्चर्यचकित कर देते थे। तो अलबरूनी ने भी इसी तरीके की बातें जो हैं वो लिखी हजारों वर्षों से भी पहले।
आज इतिहास पढ़ने वाले लोगों को अलबरूनी की किताबों से उस जमाने के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। तो आज जो भी इतिहासकार हैं, जितने भी लोग रुचि रखते हैं इतिहास में, पुरानी बातें जानना चाहते हैं कि भारत पहले कैसा दिखता था या कहीं और की जगहें कैसी थी तो वो अक्सर पुरानी किताबें पढ़ते हैं। तो अलबरूनी ने जो किताबें लिखी, उसमें उस जमाने के बारे में बहुत सी चीज़ें जो हैं वो पता लगती हैं। यह एक यात्री थे जो आए थे उज़्बेकिस्तान से और इन्होंने भारत में आकर बहुत कुछ लिखा भारत के बारे में भी, और उनमें से एक बात थी तालाबों के बारे में। यह जो हमें फोटोग्राफ दिख रही है, जो पिक्चर है, यह एक डाक टिकट है 1973 में छपी थी जब उनके जन्म के हज़ार साल पूरे हुए थे। तो जब अलबरूनी को हज़ार साल पूरे हो गए थे जन्मे हुए, तब यह डाक टिकट जो है वो छपवाई गई थी 1973 में। तो आप सोच सकते हैं 1973 से भी हज़ार साल पहले अलबरूनी जो है वो पैदा हुए थे। अगर आप देखें ध्यान से तो आपको यहाँ दिख रहा होगा इस तस्वीर के नीचे लिखा है वन थाउज़ेंड एनिवर्सरी, यानी कि एक हजारवीं सालगिरह, यानी कि उन्हें हज़ार साल पूरे हो गए। और साइड में अफगान पोस्ट जो है वो अंग्रेज़ी में लिखा है। हालाँकि ये उज़्बेकिस्तान के थे, लेकिन अफगान के लोग भी इन्हें बहुत मानते थे क्योंकि काफ़ी लंबा समय अफगान में भी रहे। तो इस कारण से ये डाक टिकट पर, अफगान के डाक टिकट पर इनकी तस्वीर जो है वो छपी है। तो दोस्तों, हमने क्या देखा? हमने देखा अलबरूनी की नज़र से भारत हज़ारों साल पहले। Through the eyes of Al-Biruni India thousands of years ago कि उन्हें हमारे यहाँ के तालाब कितने खूबसूरत लगे थे। दोस्तों, आपको क्या लगता है, यदि आप अलबरूनी की जगह हज़ारों साल पहले भारत को देखते तो आपको भारत कैसा लगता? क्या आप भी हैरान रह जाते अलबरूनी की तरह? क्या आपको भी तालाब उतने ही खूबसूरत लगते? जरा आप भी जानने की कोशिश कीजिए कि हज़ारों साल पहले तो नहीं, पर जब आपके घर के बड़े छोटे थे तब तालाब, झील और आसपास की नदियाँ, सरोवर कैसे हुआ करते थे? क्या फ़र्क आ गया है आज में और तब में? पता कीजिए कि उनकी नज़र से भारत और भारत के तालाब, सरोवर कैसे थे पहले।